नमस्ते दोस्तों और welcome back to the channel HR with HP. आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपके रिज्यूमे और सीवी जिसे कहते हैं उस पे क्या नहीं लिखना चाहिए। तो लेट्स गेट स्टार्टेड. हेलो दोस्तों, इंग्लिश में मैंने लास्ट वीक एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैं बता रहा हूं कि आप रिज्यूमे और सीवी जिसे कहते हैं उसमें आप क्या मेंशन नहीं करना चाहिए। तो पहली बात, आपका डेट ऑफ बर्थ और जन्मदिन मत लिखिए, आपकी एज मत लिखिए, क्योंकि रिक्रूटर को मतलब क्यों बोले कि आप 20 साल के हो या 25 साल के या 30 साल के, वो काम से काम मतलब रखो। दूसरी बात, आपका रिलीजन, आप कौन से कास्ट से हो, रिलीजन वो मत लिखो क्योंकि वो भी जरूरत नहीं है। तीसरी बात, मेरे को बहुत क्वेश्चन आते हैं कि मैं फोटो रखूं ना रखूं, picture on your resume. Personally मेरे हिसाब से आप फोटो मत रखो। आपका फोटो रिज्यूमे पर क्या ऐड करता है? मे बी आप वो फोटो की जगह पे आप और कुछ लिखिए, आपने क्या पढ़ा है, आपकी क्वालिटीज क्या है, आप जॉब को कैसे कॉम्प्लीमेंट करोगे। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि फोटो मत रखो, फोटो जहां जॉब पे रिक्वायर्ड हो वहां रखो, जहां नहीं हो वहां मत रखो। और चौथी और आखिरी बात, आपका मैरिटल स्टेटस, आप शादीशुदा हो या ना हो, वो कंपनी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए कि आप शादीशुदा हो कि नहीं हो। सो, आप अगर मैरिटल स्टेटस भी लीव करना चाहते हो तो आप लीव कर सकते हो। आखिर में चारों पॉइंट याद रखिए कि आपकी एज छोड़ दो, आपका मैरिटल स्टेटस छोड़ दो, मत लिखो रिज्यूमे पे, photo not important at all, और आपका रिलीजन भी छोड़ दो। आपको ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो आपको दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर कीजिए। आपको कोई भी क्वेश्चन हो वो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए, और आप अगर जो ये चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए HR with HP। मैं और वीडियो बनाऊंगा, हर हफ्ते में एक वीडियो बनाता हूं। और अगर को, आपको पसंद हो हिंदी में तो कमेंट कीजिए कि मैं और हिंदी में वीडियो बना सक, सकूं।
और आपकी मदद कर सकूं। मैं क्षमा चाहता हूं, मेरी हिंदी अच्छी नहीं है, पर I am working on it. मैं उस पर काम कर रहा हूं कि मेरी हिंदी और शुभ हो। So if you like it please वो थम्स अप दबाइए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और ये वीडियो को शेयर कीजिए। नमस्ते दोस्तों, और मैं मिलूंगा आपको next week with one more video, एक और वीडियो HR with HP पे। तब तक के लिए बाय।